हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। अपने आपके चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो अभी टाइम हो रहा है, दो बज रहे हैं तो मैंने आज वीडियो दो बजे से स्टार्ट किया है। सुबह से कोई वीडियो नहीं बनाया मैंने, क्योंकि आप सभी को पता है मैंने वीडियो कल डाली है तो आप सबको पता ही चल ही गया होगा कि क्या हुआ है मेरे साथ मेरे घर में। तो इसीलिए मन नहीं हो रहा था बिल्कुल भी, कुछ काम भी नहीं मैंने किया। बच्चों को स्कूल भेज के बच्चों के लिए लंच वगैरह बना के फिर मैं लेट गई थी, फिर मैंने कोई काम नहीं किया। बस वही है कि ये ध्यान रह आता है दिमाग में कि ऐसा कैसे कोई करता है, किसी को बिल्कुल भी डर नहीं लगता है, किसी के खून पैसे की कमाई, खून पसीने की कमाई और एकदम ऐसे हाथ साफ करके चला जाता है। वही एक बात दिमाग में चल रही है मेरे, और कुछ नहीं है। पैसे चले गए, चोरी हो गई, उसका इतना बड़ा दुख नहीं है, पर यही लगता है कि कैसे कैसे इंसान है दुनिया में। तो इधर झाड़ू मेरी लग गई है, तो इधर आ गए हैं हम कपड़े धुलने के लिए। कपड़े भी पड़े थे धुलने के लिए, सुबह नहाना धोना तो हो गया था सुबह, क्योंकि सुबह बच्चे स्कूल जाते हैं तो नहाना नहा धो के पूजा वगैरह करके फिर लंच ही बनाते हैं, कपड़े नहीं धुल पाते। कपड़े धुलने बैठ जाओ तो फिर बच्चे लेट हो जाते हैं स्कूल के लिए, तो बच्चों को स्कूल भेज के उसके बाद में कपड़े वगैरह धुलते हैं। फिर उसके बाद ये शाम का टाइम है, लगभग नौ बज गए हैं। तो <coughs> सुबह मैंने रोटी सब्जी बना, बच्चों का लंच बना के फिर मैंने रोटी सब्जी भी दोपहर के लिए खाना बना लिया था। तो रोटी थोड़ी सी रखी है और सब्जी भी रखी है, आलू की सब्जी बनाई थी। आलू बॉईल करके मैंने सुबह तले थे, वही रखे हैं और थोड़ी रोटी रखी है। तो इधर मैं थोड़े बना लेते हैं चावल, नमक मिर्च के चावल, प्याज वगैरह डाल के छौंक के जीरा वाले चावल बनाएंगे तो दोस्तों बहुत अच्छे लगते हैं ये खाने में। कभी कभी हम इंसानों की ज़िंदगी में ऐसा हो जाता है, ऐसी घटना घट जाती है कि जिसको हम सोच भी नहीं सकते वो हो जाता है। अच्छे खासे अपने घर में रहो, एक अचानक से ऐसा कोई काम हो जाए तो फिर उसकी बहुत बड़ी टेंशन हो जाती है। चलो कोई नहीं, भगवान तो सब देखता है, ऊपर वाले के घर देर है अंधेर नहीं है। जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा।
देखो रात में संतरा खाए रहे और सब दीजिए फिर दवाई के लिए दिन में ना खाए ऐसी ऐसी चीज़, अब संतरा लेके बैठे हैं। संतरा कहाँ है, मौसमी है, संतरा ही है। <coughs> इनके फिर जे लेके बैठे मेरी इच्छा करते खाने की।
तो दोस्तों चावल हम छौंके आए और चावल मेरे बन रहे हैं। <laughs> वो कुकर दिख रहा है रसोई से, देखिए देखिए। तो चावल मेरे बन रहे हैं और अभी अन्नू आने वाले हैं, तब तक हमारे चावल बन जाएँगे, फिर हम खाएँगे खाना। और आज कोई वीडियो मैंने ज़्यादा शूट नहीं किया है तो बस थोड़ा बहुत ही ऐसे ही मैंने वीडियो बना लिया था, वो शिवा ने बना दिया था, बस वही है। तो दोस्तों दिमाग इतना ज़्यादा टेंशन में आज ज़्यादा है अन्नू के पापा, क्योंकि कल नहीं ज़्यादा इतना टेंशन में था। अन्नू के पापा टेंशन कर रहे तो मुझे भी टेंशन हो रही है। तो कल तो वो खुद बोल रहे थे कि टेंशन मत करना, पैसे चले गए चले गए तो कोई बात नहीं है। और जब वो टेंशन करते हैं तो फिर मुझे भी बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है। दोस्तों आप सब लोग एक बार एक एक बात ज़रूर बताना, एक बार कमेंट करके, क्योंकि ऐसा काम कौन कर सकता है। ताला हमारे घर में लगा रहा, ताला खोल के पैसे निकाले हैं और ताला फिर से लगा दिया वापस। तो ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा कौन काम कर सकता है? किसकी इतनी हिम्मत पड़ जाती है ऐसे काम करने में, किसी के हाथ नहीं कांपते। और जो चीज़ घर में रखी थी वो वैसी रखी है, ना कोई अलमारी छुई है बिल्कुल भी। अलमारी में सबसे पहले चोर क्या काम करते हैं, सबसे पहले अलमारी ही छुआ, और क्योंकि अलमारी में ताला भी नहीं लगा था, बिना ताले की अलमारी ऐसे ही बिल्कुल, उसमें लॉक वॉक कुछ भी नहीं है। तो वो कुछ नहीं छुआ। और सामने फ्रिज पे पैसे रखे थे, उनका पर्स रखा था, वो भी नहीं छुआ। मंदिर में पैसे रखे थे, वो भी नहीं उठाए। बस सीधे जो पैसे वो काम करके आते थे वो रखते थे, वो ही पैसे उठाए हैं और पूरे पैसे निकाल लिए। ये बताइए आप सब कमेंट करके एक बार ज़रूर बताएँ मुझे कि ऐसा काम ये कौन कर सकता है। और वो आज इतनी ज़्यादा टेंशन कर रहे वो हैं, और कल नहीं टेंशन कर रहे तो मुझे भी कल टेंशन नहीं थी। आज आज उन्होंने मेरे से बात भी नहीं करी है ढंग से, इतनी ज़्यादा उनको टेंशन है, बहुत ज़्यादा। मैं बोल रही हूँ उनके पैसे चले, उनको बोल रही हूँ कि पैसे चले गए चले गए कोई बात नहीं, टेंशन मत करो, भगवान फिर देगा। चोरी करने वाले के कभी नहीं पूरी पड़ेगी, वो ऐसे चोरी कर कर के मर जाएगा और किसी का कुछ नहीं बिगाड़ पाता है। कब तक खाएगा कोई रख के ऐसे चोरी कर कर के, कितनी दिन खा। मुझे ऐसी कोई ज़्यादा टेंशन नहीं हो रही है, क्योंकि ये तो पैसे कुछ भी नहीं है। जब मेरा एक लाख रुपए निकाल लिया था, जब मुझे इतनी टेंशन नहीं मैंने की है, मेरा काम तो सफल हो गया। पर चोरी करने वाले उसके दूने भरने, दूने तुगने उनको भरने पड़ेंगे, उनकी कभी पूरी नहीं पड़ेगी भगवान। और उनको इतना भी नहीं डर लगता कि हम इतने सबकी ऐसे हम चोरी करके हमें जो कोई दुआ थोड़ी ना देता, बददुआ ही देता है। दुआ नहीं मिलती हर एक जगह से, जहाँ से चोरी करेंगे वो गलत ही बोला बोलेगा, जिसका पैसा जाएगा, कोई भी चीज़ जाएगी तो वो अच्छा तो नहीं बोलेगा।
इतना भी डर नहीं लगता कि हम क्यों दूसरे की बददुआ ले रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं। भैया मेहनत करके कमाओ खाओ, दुनिया पड़ी है कमाने खाने के लिए, चोरी करने से क्या फ़ायदा। खुद बदनाम होते और घर वाले बदनाम होते, घर वालों सबकी एक काम अकेले एक लोग गलत काम करते हैं और पूरे मतलब परिवार को बददुआ मिलती है। अच्छी बात नहीं है चोरी करना। मुझे बस टेंशन इसी बात की हो रही कि मतलब एक बार हो, दो बार हो, मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? हर समय मेरे ही पैसे चोरी होते हैं। मुझे पैसों की टेंशन नहीं कि मेरे पैसे चले गए, कोई ज़्यादा नहीं, इतने ज़्यादा पैसे भी नहीं गए, साढ़े छः हज़ार रुपये हैं। और ज़्यादा और ज़्यादा और कम की बात नहीं है, ये बात है बस एक इंसान की नीयत की, कि इंसान की नीयत कितनी अच्छी होती है और कितनी क्या कर सकता है, कितनी हद तक जा, कितनी गिरी हुई हरकत कर सकता है इंसान। बाहर वाले कमरे में इतना सामान रखा है, गैस रखी, सिलेंडर रखा है, वॉशिंग मशीन रखी है, और भी सामान रखा है। एक सिलेंडर लगा है और एक सिलेंडर खाली रखा था। कुछ भी सामान नहीं उठाया, बस कहाँ पैसे रखे थे वो मतलब शायद सबको पता भी नहीं होंगे, कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता है कि यहाँ पर पैसे रखे हैं और वहाँ से पैसे उठाए। सबसे बस यही बात का मुझे ताज्जुब है कि अंदाज़ा भी नहीं, सबको अंदाज़ा भी नहीं है कि कहाँ पैसे रख, ऐसी जगह कोई पैसा रखता है। तो सबको को हर कोई भी अंदाज़ करेगा कि ये अलमारी है, सबसे पहले इसको ही हम देंगे, इसी को खकोड़े, अलमारी लोग वो खकोड़ेगा अगर खुली मिल जाए, क्योंकि अलमारी में तो लॉक वगैरह था ही नहीं कुछ भी। उसके उसके पल्ले भी टूट गए, वो भी ढंग से नहीं बंद होते हैं। बस उसमें है कि कपड़े रखे रहते हम चले आए तो अन्नू के पापा के आराम से कपड़े वपड़े वगैरह इधर उधर नहीं मतलब पड़े रहते, वो आराम से अपने घर ही करके प्रेस व्रेस करवा के रख देते हैं। उसमें सामने पैसे रख के फ्रिज के ऊपर वो नहीं उठाए। और फिर बाकायदा ताला खोला, ताला लगाया। और साढ़े तीन साढ़े तीन बजे वो गए हैं, साढ़े तीन बजे के बाद चार बजे, साढ़े तीन से चार बजे के बीच में यही काम किया, आधे घंटे के बीच में, पौने चार बजे के आस पास ये काम किया है सुबह के टाइम पे, क्योंकि उनका काम ऐसा, उनको जल्दी जाना पड़ता है सुबह गोदाम पर, तो इसीलिए रात में किया है साढ़े तीन बजे के बाद।
तो दोस्तों बताना ज़रूर, ये काम कौन कर सकता है ऐसा? अगर आप सब ज़रूर अंदाज़ा लगाना। तो बस यही आप सबसे पूछ रहे हैं। और आगे लाइब्रेरी से अब हम खाएँगे खाना ना खाना बन गया, मैंने चावल बनाए हैं, आप सबको दिखाया है। तो दोस्तों मिलते हैं न्यू वीडियो में, ये वीडियो का यहीं पर करते हैं end. Bye bye, Radhe Radhe, good night.